हेलो एंड वेलकम ऑल. तो जो हमारा आज का व्लॉग में इसमें हम समझेंगे Reasoning का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि Competitive exam में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम शुरू करते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन 2013 में एसएससी एग्जाम में आया है, ठीक है। Study the given figure and answer the questions given below. अब इस फिगर को पढ़ के हमको समझना है और इसके बाद हमको क्वेश्चन का आंसर करना है, ठीक है। तो how many teachers are neither authors nor singers, हमको इसमें ये देख के बताना है कि इसमें से कितनी टीचर्स ऐसी हैं जो कि ना तो ऑथर है और ना ही सिंगर है, ठीक है। यहाँ पे नीदर लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर हम इस फिगर को ध्यान से देखें तो हम ये देखते हैं कि जो ट्रायंगल है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रायंगल रिप्रेजेंट कर रहा है टीचर्स को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये जो बॉक्स है, ये जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है ऑथर्स को। और उसके बाद थर्ड फिगर क्या है, थर्ड फिगर है सर्कल की और सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है सिंगर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे सिंगर्स हैं, टीचर्स हैं और कौन है, और ऑथर्स हैं। तो हमको यहाँ पे ये बताना है कि ऐसी कितनी टीचर्स हैं जो कि ना तो ऑथर है ना ही सिंगर है। तो हमको क्या, किस पे फोकस करना है, हमको फोकस करना है ट्रायंगल पे, क्योंकि ट्रायंगल रिप्रेजेंट कर रहा है टीचर्स को, ठीक है। तो हमको ये देखना है कि ट्रायंगल का कौन सा ऐसा पोर्शन है जो कि सर्कल और उस बॉक्स में ना आ रहा हो, ठीक है। तो जो पोर्शन, जो नंबर नहीं आ रहा होगा वही हमारा क्या होगा, वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो जैसा कि हम इस सर्कल में देख सकते हैं तो एट और टू ट्रायंगल में तो आ रहा है लेकिन वो सिंगर्स में भी आ रहा है, ठीक है। अब इसी तरीके से हम बॉक्स में देखें तो ट्रायंगल का थ्री और ट्रायंगल का टू किस में आ रहा है, ऑथर्स वाले पार्ट में आ रहा है, ठीक है। तो ये भी आंसर नहीं होगा, ठीक। तो अब बच क्या रहा है, अब बच रहा है वन नंबर, ठीक है। तो ये वन मतलब ए, जो एक टीचर हैं, ठीक है, वो ऐसी हैं कि ना वो आ, सिंगर है ना ही वो ऑथर्स हैं, मतलब खाली एक टीचर। तो हमारा आंसर हो जाएगा वन, ठीक है। समझ में आ गया ना। तो इस तरीके से हमको फिगर को पढ़ के उसको समझना है और उसके बाद फिर हमको आंसर करना है। तो चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option number A, that is one, ठीक है। तो एक टीचर ऐसी है जो कि ना तो सिंगर है और ना ही ऑथर है, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को पढ़ के समझेंगे और फिर उसको हम सॉल्व करेंगे। अब चलिए दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल क्या कहता है, इन द गिवन डायग्राम, एक डायग्राम दिया है, the triangles represent doctors, the circle represents players. देखिए अब इसमें जो ट्रायंगल है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रायंगल रिप्रेजेंट कर रहा है डॉक्टर्स को, और जो सर्कल है वो रिप्रेजेंट कर रहा है प्लेयर्स को, और जो रेक्टेंगल है मतलब जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है वो रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, वो रिप्रेजेंट कर रहा है सिंगर्स को, क्योंकि इसमें तो फिगर में दिया नहीं इसलिए इसमें मैं इसको लिखे ले रही हूँ, ठीक है। तो सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है प्लेयर्स को, ट्रायंगल रिप्रेजेंट कर रहा है डॉक्टर्स को, और ये जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है सिंगर्स को। तो हमको अब पता क्या करना है, which region represents doctors Who are singers but not players. अब इस फिगर में हमको ये देखना है कि कौन सा ऐसा पोर्शन है, कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि डॉक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। Who are singers but not player, जो सिंगर तो हैं लेकिन वो प्लेयर्स नहीं हैं, ठीक है। तो जैसा कि हमने इसमें लिख लिया, अब पहले हम इसको देखेंगे। हमको पहले किस पे फोकस करना है, हमको डॉक्टर्स पे फोकस करना है, यानी कि ट्रायंगल पे फोकस करना है। अब हमको देखना है कि सिंगर्स, तो ये क्या रेक्टेंगुलर बॉक्स देखेंगे, ठीक है। तो बी सी डी में से ही आंसर होगा, ए तो नहीं होगा क्योंकि वो प्लेयर शो कर रहा है, ठीक है। तो अब इसमें हमको ये देखना है कि इसमें बी होगा या फिर डी होगा, मतलब कौन सा रीजन रिप्रेजेंट कर रहा है डॉक्टर्स को जो कि सिंगर्स हैं। तो सिंगर्स किस में आ रहा है, देखिए जो सर्कुलर है, सर्कल है उसमें बी भी आ रहा है, तो हमारा आंसर होना चाहिए डी, ठीक है। तो डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चार ऑप्शन दिए ए बी सी डी, तो इसमें से करेक्ट ऑप्शन होगा option number D, that is answer D, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा ब्लॉग ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। मिलती हूँ जल्दी आपसे अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and keep practicing.